नमस्कार दोस्तों, iTi Technical Course YouTube channel पे एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, नवोदय विद्यालय की एग्जाम डेट आ चुकी है, सबको मालूम होगा। अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल में 30 Electrician cum plumber या प्लम्बर ट्रेड से रिलेटेड वीडियो अपलोड कर दिए गए हैं पीडीएफ का। अभी तक हमारे प्रीवियस ईयर वीडियो नहीं देखे हैं, ज़रूर देखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड कर दिए गए हैं। यदि आप लोग चैनल पे नए हो, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। चलिए आते हैं आज के फर्स्ट नंबर क्वेश्चन पे, 27 पे। दोस्तों 27 बोल है टैपिंग द्वारा आंतरिक चूड़ियाँ काटी जाती है। जो टैप होता है दोस्तों, सबको मालूम होगा, टैप के माध्यम से हम लोग इंटरनल चूड़ियाँ काटते हैं। डाई के माध्यम से दोस्तों, जो डाई होती है, टैप होता है। जो डाई होती है कोई भी पाइप में बाहरी थ्रेड बनाती है, और जो टैप होता है, टैप जो करती है, टैप इंटरनल चूड़ियाँ बनाती हैं। अगला है plumber solder. Plumber solder lead और टिन मिलाकर तैयार किया जाता है। जो प्लम्बर का सोल्डरिंग होती है वो लेड और टिन से मिश्रित करके हम लोग तैयार करते हैं। अगला क्वेश्चन है ब्रॉन्ज यानी तांबा तथा टिन की एक मिश्र धातु है। जो ब्रॉन्ज होता है, ब्रॉन्ज एक तांबा और टिन की मिश्र धातु से मिलकर बनाई जाती है। अगला क्वेश्चन है बेस्ट पाइप के बने होते, जो बेस्ट पाइप होती है वो पीवीसी की बनाई जाती है। सबको मालूम होना चाहिए पीवीसी की पाइप बेस्ट पाइप होती है। अगला क्वेश्चन है बेसिन का बेस्ट पाइप फ्लोर टैप में पानी डिस्चार्ज करता है। जो बेसिन होती है दोस्तों, हाथ धोने के लिए बेसिन का जो पाइप होती है फ्लोर ट्रैप में पानी को डिस्चार्ज कर देता है। अगला क्वेश्चन है हमें वर्कशॉप में सबसे पहले सफाई करनी चाहिए। वर्कशॉप जो होता है दोस्तों, उसमें सबसे पहले सफाई करनी चाहिए। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन अपलोड कर दिए गए हैं, दोबारा आपको रिपीट करा रहा हूँ। एक दो क्वेश्चन आपको सेम मिलेंगे। ठंडी विधि द्वारा हम पाइप बेंड कर सकते हैं। बत्तीस एम एम की जो पाइप होती है, यदि वो ठंडी पाइप है तो उसको हम बेंड आसानी से कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है स्पैनर का प्रयोग डैश डैश कार्यों के लिए किया जाता है। दोस्तों जो स्पैनर होती है, स्पैनर नट बोल्ट खोलने कसने का के लिए यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन है Rummy thread dash dash angle पर बनी होती है पचपन डिग्री। जो रम्मी थ्रेड थ्रेड होती है पचपन डिग्री एंगल पर बनी होती है। नेक्स्ट छत्तीस नंबर, कैलीपर कार्बन स्टील धातु के बनाए जाते हैं। जो कैलीपर होती है, कैलीपर कार्बन स्टील धातु के मुख्यतः या सामान्यतः बनाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, रिबिटिंग के लिए जो रिबिटिंग होती है, रिबिटिंग के लिए बाल पिन हैमर का प्रयोग करते हैं। जो रिबिट होती है, रिबिट को निकालना हो, जो भी करना हो तो उसके लिए बाल पिन हैमर का यूज करते हैं। हैंड वाइस की सुरक्षा के लिए लगाया जाता है स्पेंडल। दोस्तों हैंड वाइस जो होती है उसकी सुरक्षा के लिए हम लोग सामान्यतः स्पेंडल का यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन है, फाइलिंग के लिए जाब को पकड़ने के लिए प्रयोग किया जाता है बेंच वाइस। जब कोई भी जाब होती है उसको पकड़ने के लिए जो फाइल के यूज करते हैं वो होती है बेंच वाइस। अगला है, 25 एम एम व्यास के पाइप को बेंड करने के लिए ठंडी विधि प्रयोग की जाती है। 25 एम एम जो व्यास की पाइप होती है उसके लिए ठंडी विधि का प्रयोग करते हैं। अगला है, ब्लेड को बिग नट द्वारा टाइट किया जाता है। जो हेक्सा ब्लेड होती है उसमें एक बिग नट होता है, उसको टाइट करने के लिए उसी का प्रयोग करते हैं। हैमर का हैंडल, हैमर का जो हैंडल होता है आई होल में फिक्स किया जाता है। जो हैमर होता है उसमें एक हाई होल होता है, उसी में हैंडल को फिट कर दिया जाता है। नेक्स्ट है, मैलेट हैमर से बनाया जाता है। जो मैलेट होता है लकड़ी से बनाया जाता है, सबको मालूम होगा मैलेट जो होती है तो लकड़ी से बनाई जाती है। पिन बाइस का प्रयोग सबको मालूम होगा, घड़ी साज में प्रयोग करते जो पिन वाइस होती है। पाइप फिटिंग को कसने तथा ढीला करने तथा सिलेंड्रिकल वस्तुओं के लिए लाभदायक है, सबको मालूम है पाइप रिंच। अगला, पाइप का बाहरी व आंतरिक व्यास का अंतर कहलाता है पाइप की थिकनेस, यानी पाइप का जो बाहरी व्यास और अंदर का जो व्यास होता है थिकनेस यानी मोटाई उसको बोलते हैं। पाइप की वह फिटिंग जो पाइपों को 90 डिग्री पर जोड़ने के लिए प्रयोग करते हैं उसको बोलते हैं टी, एंड जो टी होती है उसको 90 एंगल पर नीचे कर देते हैं।
एक होता है बिग नट को और क्या नाम से जानते हैं? सबको मालूम होगा फ्लाई नट। अगला प्राथमिक चिकित्सा बॉक्स, प्राथमिक चिकित्सा औजार के बिना अधूरा है। प्राथमिक चिकित्सा जो फर्स्ट एड का बॉक्स होता है सभी सामान रखना जरूरी है। अगला क्वेश्चन है, फाइल कार्ड क्यों प्रयोग किया जाता है? सबको मालूम फाइल के दांते को साफ करने के लिए फाइल कार्ड का यूज किया जाता है।